स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग जानेंगे वर्ग नौ का मातृभाषा यानी हिंदी का महत्वपूर्ण प्रश्न जो परीक्षा में आने वाला है। कल जो परीक्षा होगा उसमें आएगा। तो चलिए प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न एक नंबर प्रश्न लिखा है, राजेंद्र राजेंद्र प्रसाद का जन्म कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तीन दिसंबर अठारह सौ चौरासी को। दो नंबर लिखा है कि चीनी यात्री फाह्यान नालंदा किसके शासनकाल में आया था? तो विक्रम विक्रमादित्य। डी राइट आंसर होगा। शिवपूजन सहाय का जन्म कहाँ हुआ था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बक्सर। क्यों बिरजू की माँ नाच देखने नहीं जाएगी क्या? किसने कहा? तो ये जो कहा था मखनी बू मखनी फुआ ने कहा था। पाँच नंबर की चंद्रमा शब्द का पर्यायवाची, चंद्रमा का पर्यायवाची शशि होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो है छह नंबर प्रश्न की अनुश्रुति शब्द का उपसर्ग है। तो अनुश्रुति शब्द में उपसर्ग है तो इसमें अनुपसर्ग है। आकाश शब्द का विपरीतार्थक शब्द आकाश का उल्टा पताल होता है। मैला आंचल किसकी रचना है? तो फणीश्वरनाथ रेणु की रचना है। बिरजू के बापा कहाँ नाच दिखलाने के लिए जाने वाले थे? तो बलरामपुर। मुंशी जी की बेटी का क्या नाम था? भगजोगनी नाम था। देहाती दुनिया के अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर लिखा है देहाती दुनिया के लेखक कौन है? तो इसका लेखक है शिव पूजन शाह है। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। महेश शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो महा प्लस ईश, राइट आंसर बी होगा। बड़ा ई से ईश रहता है। तेरह लिखा है कि जिसकी कोई सीमा ना हो के लिए एक शब्द क्या होगा? तो असीमित होता है। इसका राइट आंसर भी होगा। स्वाभाविक शब्द का स्वाभाविक शब्द में प्रत्यय है तो स्वाभाविक शब्द में एक प्रत्यय है, राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। घी के दिए जलाने मुहावरे का अर्थ क्या है? खुशी मनाना होगा। सोलह नंबर लिखा है कि बिरजू की बहन का क्या नाम था? तो बिरजू की बहन का क्या नाम था? तो उसकी बहन का नाम था चंपिया, सी होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं सत्रह। सत्रह नंबर क्वेश्चन लिखा है कि मुंशी जी के बड़े भाई क्या थे? तो ये, ये जो थे पुलिस दरोगा थे, ये राइट आंसर होगा। ग्राम गीत का मर्म के लेखक कौन है? लक्ष्मी नारायण। लक्ष्मी नारायण सुधांशु का जन्म तो पूर्णिया में हुआ था। अगस्त शब्द का अगस्त शब्द संज्ञा है, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। विद्यालय शब्द का संधि विच्छेद तो विद्या प्लस आलय, इसका ए राइट आंसर होगा। अगला देखते हैं बाईस नंबर। बाईस नंबर लिखा है कि प्राचीन प्राचीनता शब्द में प्रत्यय है, तो प्राचीनता शब्द में प्रत्यय अंत में लगता है तो ता प्रत्यय होगा। अयोध्या अयोध्या सिंह उपाध्याय का जन्म हुआ था तो अठारह सौ पैंसठ में। रोली भरी थाली का क्या आशय है? सूरज निकलना। पलक पावड़े के लेखक है अयोध्या सिंह उपाध्याय। मंझन थे, सूफी संत थे। अगला देखते हैं सत्ताईस नंबर प्रश्न।
सत्ताईस नंबर लिखा है, गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना में हुआ था। बी राइट आंसर होगा। त्रिभुज शब्द कौन समास है? तो त्रिभुज द्विगु समास है। वह पढ़ता है किस काल का उदाहरण है? तो वर्तमान काल का उदाहरण है। समास के कितने भेद होते हैं? तो समास के छह भेद हैं। को किस कारक की विभक्ति है? तो कर्तन कर्म को, यानी कर्म कारक की विभक्ति है। अगला है बत्तीस की कवित्री किसे मलिन नहीं करने की बात कर, बात करती है? तो पथ को। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला देखते हैं तैंतीस। तैंतीस नंबर तैंतीस नंबर प्रश्न लिखा है कि मधुमालती मधुमा मधुमालती किसकी रचना है? तो मंजन की रचना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। गुरु गोविंद सिंह सिखों के कौन से गुरु थे? तो दसवें गुरु थे। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। संत कवि रविदास का जन्म हुआ था, इनका जन्म हुआ था बनारस में यानी काशी में। कहानी का प्लॉट किसकी रचना है? शिवपूजन सहाय की। वाट जोना मुहावरे का अर्थ क्या है? वाट जोना का मतलब होता है इंतजार करना। अगला प्रश्न देखते हैं अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर दिया है कि आरंभ शब्द का विपरीतार्थक क्या होगा? तो आरंभ का विपरीतार्थक होता है उल्टा अंत होता है। उनतालीस लिखा है कि पांच कौड़ी कौन सा समास है? तो ये द्विगु समास है। चालीस लिखा है पड़ोसी शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो इन प्रत्यय है। अगला देखते हैं इकतालीस नंबर प्रश्न। इकतालीस नंबर लिखा है कि कवि कवि भगवान और भक्त की तुलना किससे करते हैं? तो चंदन और पानी। चंदन और पानी से करते हैं। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? राजेंद्र प्रसाद थे। राइट आंसर सी होगा। संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो ये राजेंद्र प्रसाद ही थे। नालंदा में महावीर कितने वर्ष व्यतीत किए? तो चौदह वर्ष व्यतीत किए थे। नालंदा विश्वविद्यालय के समय कितने विहार थे? तो इसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं छियालीस नंबर। छियालीस नंबर लिखा है कि निम्नलिखित में देशज शब्द कौन है? यानी कि देशज शब्द बताना है तो देशज शब्द कौन सा होगा? लोटा होगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। निम्नलिखित में विदेशज शब्द क्या है? तो विदेशज हॉस्पिटल होगा। अंत संज्ञा का विशेषण क्या होगा? तो अंतिम होगा। ये राइट आंसर होगा। संज्ञा के स्थान पर किसका प्रयोग होता है? तो सर्वनाम का। भुजंग का, भुजंग शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो सर्प होता है। सर्प, भुजंग को सर्प या सांप बोला जाता है। अगला इक्यावन नंबर प्रश्न देखते हैं कि तिब्बत के विद्वान, तिब्बत के विद्वान इतिहास लेखक का क्या नाम था? तो उनका नाम था तारानाथ। ये राइट आंसर होगा। लालपान की बेगम किसकी रचना है? फणीश्वरनाथ रेणु की रचना है। बिरजू को गोद में लेकर कौन बैठा था? उसकी माँ बैठी थी। ये राइट आंसर होगा। मुंशी के गांव का क्या नाम था? तो मुंशी के गांव का क्या नाम था? इसका भी आंसर कमेंट बॉक्स में मिलेगा। पचपन नंबर है कि ढिबरी की रोशनी में बिरजू की माँ क्या कर, क्या देखती है? तो ढिबरी की रोशनी में बिरजू की माँ क्या देखती है? इसका भी आंसर कमेंट बॉक्स में मिलेगा। ठीक है, और छप्पन नंबर लिखा है कि नालंदा विश्वविद्यालय में मूल रूप से कितने विषयों की शिक्षा अनिवार्य थी, यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए पाँच। इसमें जो है साठ गो क्वेश्चन दिए जिसमें से पचास गो ही बनाना है, इसलिए आप लोग पचास गो से ज़्यादा ही इसमें टिक कर दिया गया है, इसको आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है। पचास गो ही बनाना है केवल। संतावन नंबर लिखा है कि तारानाथ के अनुसार नालंदा किसकी जन्मभूमि है, तो सारीपुत्र यानी सारीपुत्र की जन्मभूमि है। काल के कितने भेद है, तो काल के तीन भेद होते हैं। माता पिता में कौन सा समास है, तो इसमें द्वंद्व समास है। अगला क्वेश्चन देखते हैं साठ नंबर। साठ नंबर जो प्रश्न दिया है कि चिड़िया शब्द का बहुवचन क्या होगा, यानी चिड़िया का बताना है बहुवचन, तो चिड़िया का बहुवचन क्या होगा, चिड़िया जिसमें चंद्रबिंदु होगा वो होता है। अगला देखते हैं क्वेश्चन, इसमें जो है विषयनिष्ठ प्रश्न दिया है, इसको आप लोग देख लीजिए, ठीक है। ये गद्यांश है, गद्यांश को पढ़कर इसका आंसर देना है, तो गद्यांश को पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन दिया है उसका आंसर लिख लीजिएगा, ठीक है। पॉज करके आप लोग इसको लिख भी सकते हैं, आराम से इसको आगे कर रहे हैं, ठीक है। पॉज करके लिख लीजिएगा, प्रश्नों का आंसर इसमें ढूंढ के लिख लीजिएगा। और लिखा है कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखें, यानी कि कोरोना एक महामारी, जनसंख्या विस्फोट, सरस्वती पूजा, महंगाई, परिवार, किसी एक पे निबंध लिख देना है। तीन नंबर दिया प्रवेश शुल्क माफ करने के लिए प्रधानाध्यापक को आवेदन पत्र लिखना है। और अथवा में दिया कि इंटरनेट की उपयोगिता के बारे में दो छात्रों के संवाद लिखिए, तो किसी एक को लिखना है उसमें से। चार नंबर जो प्रश्न दिए, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर लगभग बीस से तीस शब्दों में दें, यानी ये दस गो प्रश्न दिए, दो दो चार आठ गो प्रश्न दिए, जिसमें से किसी पांच गो प्रश्नों का उत्तर अपने शब्दों में देना है, ठीक है। और पांच नंबर दिया कि निम्नलिखित शब्द में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दें, यानी दो प्रश्न है, किसी एक का उत्तर दे देना है। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि और भी वीडियो आप लोग को मिलता रहे। धन्यवाद।